Hello friends and welcome back to my channel. My name is Pravir and in this video I am going to share my strategy of making intraday trading. So बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट सा वीडियो रहने वाला है, बहुत ही कम समय में मैं आपको बता दूंगा। अगर if you want if you want detailed analysis of my strategy तो you can comment below, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। Because क्या होता है कि बड़े बड़े वीडियोस जो रहते हैं वो ज़्यादातर लोग देखते नहीं है, तो उसमें आ, हमारा भी टाइम चला जाता है मतलब, और लोग भी नहीं देखते, तो that's not worth it कि हम इतना टाइम हमारा स्पेंड करके जो है उसमें इन्वेस्ट करें, ठीक है। तो अगर आपको चाहिए तो डेफिनेटली मैं बना दूंगा उस पर वीडियो। तो गाइज सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको डेली चार्ट लगा लेना है, ठीक है। डे फ्रेम आपको लगाना है एक दिन का। तो आपको एक दिन में देखना है कि यार क्या आज मार्केट ऊपर जा रहा है, क्या आज का आपका शेयर is in up trend, क्या वो अप ट्रेंड में है या नहीं। ये आपको डेली चार्ट से में दिखना चाहिए, समझना चाहिए, तभी आप इसमें ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे यस्टरडे यस्टरडे को इसने आ, ये हैमर पैटर्न कैंडल आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी तरीके से हैमर पैटर्न कैंडल बनाया, ठीक है। उसके बाद ग्रीन में ओपन हुआ, राइट, ग्रीन में ओपन हुआ। ग्रीन में ओपन होने के बाद में एक क्लियर सा इंडिकेटर है कि आपका शेयर जो है can go up, आपको उसमें intraday आप कर सकते हो। सुबह सुबह दिख जाएगा कि यार अभी मार्केट ऊपर है, ठीक है। तो आप क्या कर लीजिए, उसके बाद 15 मिनट का चार्ट देख लीजिएगा, ठीक है। अभी 15 मिनट आप देखेंगे यहाँ पे कि मार्केट अभी क्या पे ओपन हुआ, आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ 9:15 को लगभग, राइट। जस्ट अ मिनट, मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये सुबह सुबह ओपन हुआ, ऊपर खुलते ही नीचे आ गया, राइट। नीचे आने के बाद अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये मैंने लगा के रखा है 50 डे मूविंग एवरेज, इसको टच करके फिर से ऊपर चला गया। तो आपको करना क्या है गाइस कि आपको 200 days moving average, 50 days moving average and 20 days moving average ये आपको लगा लेना है, ठीक है। और जब भी इसको टच करे ना, कोई भी मूविंग एवरेज को अगर टच करे ना शेयर, तो वहाँ पे आपको बाय कर लेना है। और उसके साथ अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको स्टॉप लॉस बहुत ही कम रखना है, ठीक है। अभी आप सोच सकते हो कि अगर यहाँ से अगर नीचे आ जाता तो मेरा स्टॉप लॉस कितना होता, कम से कम एक रुपये या फिर दो रुपये, ठीक है। तो मैं क्वांटिटी लेता लगभग दो सौ रुपये और मेरा स्टॉप लॉस होता है एक या दो रुपये, मतलब मेरे चार सौ रुपये ही जाते सिर्फ। लेकिन लेकिन यहाँ से नीचे तो नहीं आया, ठीक है, यहाँ से ऊपर गया, लगभग कितने रुपीज़ पे चला गया ये, लगभग थ्री थर्टी फाइव से लेकर थ्री फोर्टी फाइव के आसपास, ठीक है, ठीक है। सो दस rupees, ten rupees into twenty rupees कितने हो गए, टू थाउजेंड रुपीज़। तो आप टू थाउजेंड रुपीज़ को प्रॉफिट आप लेके जा सकते हो आपके घर पे, राइट। तो इस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ, बहुत ही कम स्टॉप लॉस पे मैं ट्रेड करता हूँ, because मेरा ऐसा मानना है कि मोस्ट ऑफ the time आपका जो ट्रेड है वो गलत जा सकता है, लेकिन आपका मूविंग एवरेज के नीचे अगर जाए तो डेफिनेटली वो नीचे जाने वाला है, ठीक है। सो uh, मैं बहुत बहुत बिलीव करता हूँ मूविंग एवरेजेस पे, लोग को लोगों का पता नहीं मुझे, but I truly believe in moving averages. That's it for the video guys. अगर डिटेल में आपको वीडियो चाहिए तो definitely you can comment below. Thank you for watching, thank you.